कार अपण दिख्चुदे भारता 360 लोको सभारे अनास्था प्रस्ताव उपरे चाली ची सर्गरम आलोचुना देवे आलोचुनारू वाकाउट करी ची बीजेडी चोद बर्सरे लगातार ओडिसा प्रती अवाडा होई ची बोली विजडी कही ची यूपीए बेले दसा बर्स यूपीए अनिदीय बढ़े चारी वर्श ओडिसाको अवाडा करा जैति वा भर्तुरे वताव कह Iraqi चंदन अलोचुनारू ओडिसाको के चेलाभ हैवा नाही बोली विजडी कही ची तरने भम नास्ता प्रस्ताव आलोचुनारू 00 करिचे निम्हें, आलो चुना पाई विजेडी को मंदाई ना 15 मिरेंट रा समया, Congres को न आ पाई मनिची 38 मिरेंट रा समया, तेवे आलो चुना पाई दे जये तिव्या समया कुनही, Congres राशंतोस, Congres राशंतोस प्रकास करिची, समर प्रती वंधक आटाई व्याक कुदावी 4 years of NDA has done injustice to the people of Odisha. This discussion will not be any way fruitful for the people of Odisha. Therefore, we are working out, we are not participating in this discussion. We are working out, we are working out, we are working out. We are working out, we are working out. We are working out, we are working out, we are working out. We are working out, we are working out, we are working out. We are working out, we are working out, we are working out. We are working out, we are working out, we are working out. We are working out, we are working out. We are working out, we are working out, we are working out. We are working out, we are working out. We are working out, we are working out, we are working out. We are working out, we are working out, we have working out. We are working out, we are working out. प्रतिक्रिया पाई बिश्तुरंजन महांती ए आए सी संपादक तांकर प्रतिक्रिया रखती लेगं बिजु जनता दलकुमाध्य समालोचना करीछंती जे आलोचनारू कहें की वाकाउट कला बीजेडी एवे आमें आपने को पार्लामेंट को सिधास्टलक लुक्सेवाको न अनास्ताप प्रस्ताप रे आलोचनार भागाने निजरमात रखुछंती तो भी ने दिर एक अवर लॉंग स्पीचिस ना वह एल्स आर विक्तिम्स अफ दो जुम्ला स्टैक दक सांज अब कंट्री speaker ma'am the kisans of the country the youngsters of the country the dalits the tribals and the women of the country आपने बोला कि प्रधान मंत्री के शब्द का मतलब होना चाहिए और यही सवाल पूरा हिंदुस्तान आज पूछ रहा है पंद्रा लाग रुपे हर भी अक्ति के बैंक अकाउंट में जुम्ला नंबर एक जुम्ला नंबर एक जुम्ला स्ट्राइक नंबर एक पंद्रा लाग रुपे हर बैंक अकाउंट में जुम्ला स्ट्राइक नंबर दो दो करोड युवाओं को हर साल रोजगार रोजगार पे चलते हैं दो करोड युवाओं को रोजगार देने के बात की थी आप कौणसी दुन्या में है? मेरे पास यहां आख्रे है मेरे पास मैं देख रहे हूँ न उनका नाम लिया आप से पहले, आप में डिस्टरब करो उनको, बैठो, 2016 में, पूरे हिंदुस्तान में, चार लाख युवाओं को रोजगार मिला, ये लेबर ब्यूरो के सर्वे के डीटेल्स हैं, मेरे नहीं हैं, इनके आक्रे हैं, हिंदुस्तान का युवा, हिंदुस्तान के युवा ने प्रदान मंत्री जी पे भरोसा किया था, और हर भाशन में प्रदान मंत्री जी ने कहा था, तिक दो करोर युवाओं को मैं हर साल रोजगार दूँगा, और सच्चाई है, कि सिर्फ चार लाख युवाओं को रोजगार मिला है, दूसरे तरीके से कहता हूं, दूसरे तरीके से कहता हूँ जो काम चाइना 50.000 युवाओं को 24 गंटे में रोजगार देता है उसी काम को आप लोग 400 युवाओं को 24 गंटे में काम देते हूँ ये सचाई है इनके खोकेबन की ये सच्चाई है इनके शब्दों की और जहां भी जाते हैं रोजगार की बात करते हैं कभी कहते हैं पकोड़े बनाओ कभी कहते हैं दुकान खोलो रोजगार कौन लाएगा रोजगार small and medium businesses लाएंगे छोटे दुकान दार लाएंगे construction industry में आएंगे और आपने क्या किया आपने क्या किया पता नहीं क्या हुआ कहां से message मिला क्या हुआ आठ बजे रात को काले धन के खिलाफ प्रधान मंत्री जी ने action लिया demonetization किया शाहिए प्रधान मंत्री जी ने सबसे जबर्दस चोट हमें मारी है और आज बेरोजगारी हिंदुस्तान में साथ साल से सबसे ज़्यादा है ये है नरेंद्र मोदी जी का प्रधान मंत्री जी का शब्डों का सच प्रधान में में ठीट जी ने सबसे जी ने सबसे जबर्दस जी का शुरक मारी है गुजरात के चीफ मिनिस्टर ने विरोद किया था हम चाहते थे कि एक GST हो पेट्रोल डीजल उस GST में हो हिंदुस्तान के लिए एक टैक्स लगे और कम से कम डिस्रप्शन हो प्रधान मंत्री की GST पांच अलग अलग GST और चोटे से चोटे दुकांदार के घर के अंदर आपने इंकम डैस्ट डिपार्टमन को डाल दिया और करोणों करोणों लोगों को आपने बरबाद किया प्रधान मंत्री जी बाहर नहीं जाते हैं नहीं बाहर जाते हैं मतलब अबरोड जाते हैं उबेमा जी के पास फ्रंक जी के पास जाते हैं मगर अपने अपना जो सेक्यरिटी कवर है उससे बाहर नहीं निकलते हैं प्रधान मंत्री की चोटे दुकानदारों से स्मॉल बिजिनस के से बात नहीं होती है प्रधान मंत्री की बात सिर्फ सूट बूट वाले 15-20 सबसे बड़े बिजनेसमेंट से होती है तो जो छोटे दुकानदारों के दिल में है जो किसानों के दिल में है जो गरीबों के दिल में है वो प्रदान मंत्री तक नहीं पहुँचता है तो पूरी रोजगार के पूरे सिस्टम को आपकी सरकार ने सबर्दस ठोकर मारी अनेम्प्लाइमेंट विलाया और जैसे मैंने कहा जो पहले पैसा कमाते थे छोटी दुकान चलाकर छोटा बिजनस चलाकर मीडियम साइस बिजनस चलाकर उनकी जेब के अंदर आपने हाथ डाला और उनका पैसा आपने छीन लिया इस सचाई को इस सचाई को इस सचाई को बदला नहीं जा सकता है और आपने बिल्कुल सही कहा जीयों के इश्तिहार पे प्रधान मंत्री जी का फोटो आ सकता है और वो जो शक्तियां जो इनकी मदद करती है और वो दस बीस बड़े बड़े बिजनसमेन है उनके लिए ये सब कुछ करते है मकर बाकी हिंदुस्तान के लिए गरीबों के लिए कमजोरों के लिए दिल में थोड़ी सी भी जगए नहीं है कहा था कहा था प्रदान मंत्री जी ने कहा था कि मैं देश का चौकीदार हूँ मैं चौकीदारी करूँगा मैं प्रदान मंत्री नहीं हूँ मैं देश का चौकीदार हूँ अच्छाब है, मगर जब अमिद शाह के पुत्र जैशा, पचास, नो नीम नेका झाए है, किसी का भी जय को झाए है, । निकाल दिया, बोल दिया, नो नेम निम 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 निम, निम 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 निम, निम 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 जब प्रधान मंत्री के मित्र के पुत्र 16,000 बार अपने हामधानी को बढ़ाता है तो प्रधान मंत्री के मूँ से एक शब ने किलता है राफाइल हवाई जहाज हमारी यूपिये की डील में हवाई जहाज का दाम पाँच सो बीस करोड रुपे प्रती हवाई जहाज पता भी क्या हुआ किस से बात हुई पता ने क्या हुआ किस से बात हुई प्रधान मंत्री जी फ्रांस गए वहाँ पे किस के साथ गए पुरा देश जानता है और जादू से जादू से हवाई जहाज का दाम 16,000 करोड रुपे प्रती हवाई जहाज हो गया दिफेंस मिनिस्टर यहां बैटी है दिफेंस मिनिस्टर यहां बैटी है उन्होंने पहले कहा कि मैं देश को हवाई जहाज का दाम बताऊंगी पब्लिक में कहा उसके बाद उसके बाद उसके बाद उसके बाद दिफेंस मिनिस्टर ने उसके बाद दिफेंस मिनिस्टर ने क्लिरली बोला कि मैं यह आखना नहीं दे सकती हूँ क्योंकि फ्रांस की सरकार और हिंदुस्तान की सरकार के बीच में एक सीक्रेसी पैक्ट है मैं स्वयम फ्रांस के राश्टरपती से मिला और मैंने स्वयम फ्रांस के राश्टरपती से ये सवाल पूछा क्या ऐसा कोई पैक्ट हंदुस्तान की सरकार और फ्रांस की सरकार के बीच में है और फ्रांस के राश्रपती ने मुझे बताया कि ऐसा कोई पैक्ट हिंदुस्तान की सरकार और फ्रांस की सरकार के बीच में नहीं है ये सचाई है और उन्होंने मुझे बताया उन्होंने मुझे बताया इस से कहने से मेरा कोई इतराज नहीं है आप ये बात पूरे हिंदुफ्तान जो बताईए और सीधा नरेंडर बोदी हिंदुस्तान के प्रदान मंत्री के दबाव में आकर प्रदान मंत्री के दबाव में आकर निर्मला सीधा रमन जी ने देश को जूट बोला है किसकी मदद हो रही है क्यों मदद हो रही है निर्मला जी, प्रदान मंत्री जी आप देश को बताईए असत्य बोला है मिदद हम रही है जब ये निन्न में लिया गया वर जूझे पहर बुमत्टनु में जरूत रही है मुझेंख़ विति शुझेुझेटिä लिया गया वोद इसान भूली यो बूली येपलां है आप पेटी है कि लॉवंटेशिथिए ईपली मालू मैं मुझे वोड सदन में उपस्ती थे, उनका हम लिया गए हएगा हएगा हईपली मैडव इसान भी इसान है इसान भी आपको अगर मोठी थे है आप बैठी है नहां मैं इसके बाद मुका दूढ़ंगी अभी हो इल नहीं परे eight grand house okay उनके बाद रिख्लाइ का मुटा आपको देंगे उतने मुटाइब एक बात है राओजी एक बात है राओजी एक मिनिट बार बार डिफेंस मिनिस्टर का नाम लिया जा रहा है इसलिए आपके बोलने के बाद आपको बिल्कुल वोका दो क्योकि शी और जाय रही प्रिफेंस मिनिस्टर को क्योकि लुट आपके बहुता आपको देटूगि नतंच्वाजी एक मिनिट पोलुट सो-प्वेड लुट बात कही ना अपने अभी एक मिनिटूग्ट की कहना तो आपको देदूग है एक प्रिटूग्स Don't responding, don't responding and the gentleman clearly said that there is no secret pact between the Indian government and the French government so the defender has clearly spoken an untruth I want to understand the untruth is not going to go because I will clear the position कि लिए पुजैञ नजिए जलेदिने। मईंद्मिट्वी थौ अफिए vice सिर्वी अजिए विगर संट्रेश्ट धिले जिले अभा ही लिए सिर्वी चाहिंट में जय सक और नौ Yeah, everybody understands the relationship the PM has with certain business people. Everybody knows it. Everybody understands and everybody can see the amount of money that goes into the marketing of India's PM, and everybody understands who it comes from. One of those people was given the Raphael contract. and he benefited thousands and thousands and thousands of crores the contract was taken away from HAL he cannot play unsubstantiated and the gentleman the messages the gentleman benefited to the tune of approximately 45,000 crore rupees this is the truth now the prime minister must explain and he must answer in this house whether the cabinet committee for security took this decision or not the prime minister must also explain why this contract was taken away from HAL and the youngsters of Karnataka and given to a businessman who had a debt of 35,000 crores and has never ever built an aeroplane in his life now these are the things that the prime minister of India must explain he must explain why a businessman has been favored I know I can see he's smiling but there is a touch of nervousness in the gentleman there is a touch of nervousness in the gentleman and he is looking away from me I can understand that and now he cannot look into my eyes he cannot look into my eyes I can see that because the prime minister has not been truthful that is no fact now let me move on So this is Rahul Gandhi Congress has the subject of Karnataka in relation to the land my account you can hear us वर्तुररी महतावेकता गोशना करती लें तापर विजुजनता दल्रा सांशत माने ग्रोह चाणी की चाली जाई थिले तो ये प्रसंगर कोई चंती दल्रा सांशत कलिकेश नाराणी चिंग दो ये वंग प्रसंद पाट साणी असंद शुडिबा P.E.A. सरकार विड़े आमें दशाबर साथ अव जब जब हली तो ये बड़ियां गपाई अभीन परनाय जे बरबाग कोईफत दे कैटोगरी स्टेट लेओ स्पेशल काटोगरी स्टेट उमाई ताकु तो करागला नहीं से सरे महान दी जोलो चमत्तन कर जोलो पवन आउ जमीन नही के वीबात करिए उचितनु हो जते वड़े ताकु नेहिकरी वर्तोवान सुखा पडिचे महान दी ताकु नेहिकरी जते वड़े आमको अभाला करागला आमको था सुना गला नहीं जिव माने आज आनीछन्द अनस्ता प्रस्ता शे मानुक आमें को सर्तरे समर्था न करिएुू आमें गोडे एकोडिस्टन पॉलिशी मेंटेन करूछु एनडिया सरकार तु त्था उपिए सरकार दू चोदो बर सहला ना उपिए सरकार ना उडिशार कथा मने पकैछी उडिशार स्पेशल करिकृटी चेटरस रो इस्चु कुनाई कोरी जेतु बीजेपी सरकार प्रथम एलेक्शन मानिसेस्टर पॉइंट मुद्धा थेला ते माने चारबर सेला नी किछी करी नांती तो पंद्रमेट्रे कोण कही थांतु जहां को आमें वोटिंग कोरेवु जहार वोटिंग रो रिजल्ट्टा सुनिष्चित अच्छी की एंडे सरकार जित्ती वो ता भीतर आमें भागनेवा चाहूना थुलू एकोड़े ड्रामा बिलोडिंग को बड़ा दमत्पाई एट्टो किवा नमस्का कर दो